विद्यार्थियों का स्वागत है। तो देखिए, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना से रिपोर्ट आ रही है, जो एसटीटी की आपकी परीक्षा होने वाली थी। तो इस परीक्षा में एडमिट कार्ड जारी हो रहे हैं और इसमें 30 तारीख को आपको एडमिट कार्ड जारी हो रहे हैं। और जैसा आप देख रहे हैं, एतद द्वारा माध्यमिक शिक्षा शिक्षक पत्र पात्रता परीक्षा एस टेट 2023 में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थी संबंधित जिला अधिकारियों, संबंधित जिला शिक्षा पदाधिकारियों एवं सभी संबंधितों को सूचित किया जाता है। क्या सूचना है कि माध्यमिक शिक्षा पात्रता परीक्षा एस टेट सुपर टेट 2023 दिनांक चार नौ दो हज़ार तेईस से पंद्रह नौ दो हज़ार तेईस तक निर्धारित परीक्षा केंद्रों पर ये दो पालियों में आयोजित की जाएगी। तो आपके एडमिट कार्ड जारी होते हैं। चार सितंबर से पंद्रह सितंबर तक परीक्षाएँ होंगी। रिपोर्टिंग टाइम देखिए आपका प्रथम पाली में आपका है साढ़े आठ बजे से होगा और द्वितीय पाली होगी आपकी डेढ़ बजे से। गेट क्लोजिंग का टाइम साढ़े नौ दिया हुआ है, अपराह्न इधर द्वितीय पाली में ढाई बजे है। तो डेट आ गई है, टाइम फिक्स हो गया है, अब आप परीक्षा के लिए बिल्कुल रेडी हो जाइए। अगला देख लेते हैं क्या सूचना है। माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2023 का प्रवेश पत्र दिनांक तीस आठ दो हज़ार तेईस को तीस तारीख को जारी हो रहा है आपका। अपराह्न की समिति वेबसाइट वेबसाइट दी हुई है, देखिए इस पर आप अपलोड कर लेंगे अपना प्रवेश पत्र। और संबंधित अभ्यर्थी अपने यूजर आईडी और पासवर्ड का प्रयोग कर समिति के उक्त वेबसाइट से दिनांक तीस आठ दो हज़ार तेईस को अपना मूल प्रवेश पत्र डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करके अपने पास सुरक्षित रख लेंगे। और नेक्स्ट क्या है, डेट आ गई है, एडमिट कार्ड आपके आ, आ रहे हैं। उक्त परीक्षा तिथि, परीक्षा के लिए निर्गत मूल प्रवेश पत्र में परीक्षा केंद्र का नाम, परीक्षा की तिथि, परीक्षा का समय, परीक्षा केंद्र पर पहुंचने का समय और परीक्षा केंद्र, केंद्र के गेट बंद होने का समय, ये सब पहले से वर्णित है, इसमें दिया गया है। नेक्स्ट क्या पॉइंट, अभ्यर्थियों को प्रवेश पत्र डाउनलोड करने में अथवा प्रवेश पत्र से संबंधित अन्य किसी प्रकार की अगर कठिनाई का महसूस होती है तो वो ये टोल फ्री नंबर भी दिया हुआ, अगर आपको डाउनलोड करने में कोई समस्या होती है तो इस पर आप कॉल कर सकते हैं। वेबसाइट दी हुई है, देखिए। परीक्षा अभ्यर्थी परीक्षा की तिथि के एक दिन पूर्व परीक्षा केंद्र का लोकेशन अवश्य ज्ञात कर ले। देखिए ये पहले से इंस्ट्रक्शन भी दे दिया गया है कि आपका जहां सेंटर पड़ा है तो पहले से जा करके आप उसको देख लेंगे, दूरी देख लेंगे और कैसे जाएंगे अपना साधन देख लेंगे, ठीक है, ताकि परीक्षा तिथि के दिन परीक्षा केंद्र पर जाने में कोई कठिनाई असुविधा ना हो। दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए श्रुति लेखक की व्यवस्था की गई है, ठीक है। अगला क्या है, अभ्यर्थियों को इस परीक्षा के पूर्व कंप्यूटराइज्ड बेस्ड टेस्ट सीबीटी अभ्यास हेतु प्रेस पत्र पर यूआरएल और लिंक अंकित है। संबंधित अभ्यर्थी उस यूआरएल लिंक पर जाकर तीस आठ दो हज़ार तेईस को अपराह्न सीबीटी का अभ्यास कर सकते हैं। देखिए सीबीटी का अभ्यास भी आप कर सकते हैं, कैसे आपको फॉर्म भरना है वो भरना है आपको ओएमआर शीट।
तो बिग बिग ब्रेकिंग न्यूज़ जो है वो ये है कि आपको तीस आठ दो हज़ार तेईस को आपका एस्टेट का प्रेस पत्र जारी हो रहा है। ये साइट बताई है, साइट पर जा कर के तुरंत अपना डाउनलोड कर लीजिए और परीक्षा की पाली देख लीजिए, रिपोर्टिंग टाइम देख लीजिए, सब अपना बिल्कुल रेडी हो जाइए। आगे देख लीजिए, एक विषय का करें चयन। इसमें स्टेट से संबंधित एक और थोड़ी सी देख लीजिए। पेपर एक विशेष विद्यालय अध्यापक में शामिल होने वाले अभ्यर्थी सामान्य विषय समूह के लिए किसी एक विषय का चयन करेंगे। इसमें हिंदी, उर्दू, बांग्ला, मैथिली, संस्कृत, अरबी, फारसी, भोजपुरी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, शारीरिक शिक्षा, संगीत, ललित कला और नृत्य विषय हो सकता है। इन सभी विषयों में से किसी एक विषय का चयन किया जाएगा। जिन अभ्यर्थियों ने यह नहीं किया है उन्हें 29 से 31 अगस्त तक सुधार का मौका उनको दिया जा रहा है। S T T S T E T के लिए साढ़े तीन लाख आवेदन प्राप्त हुए हैं। देखिए, इसमें थोड़ा सा और एस टी टी के विषय में कुछ बता देते हैं आपको। माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा एस टी टी 2023 में साढ़े तीन लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया। यह पहली बार होगा जब बिहार बोर्ड एक साथ छियालीस विषयों का एस टी ई टी एक साथ लेगा। इसमें पेपर एक में सत्रह विषय और पेपर दो में उनतीस विषय शामिल हैं। वर्ष 2020 की बात करें तो S E S T E T 2020 में दो लाख के लगभग अभ्यर्थी शामिल हुए थे। परीक्षा दस विषयों की ली गई थी। इस बार बिहार बोर्ड ने माध्यमिक और उच्च शिक्षा के सभी विषयों का को शामिल किया है। एस टी ई टी ऑनलाइन ली जाएगी। परीक्षा एक सप्ताह से अधिक दो पालियों में चलेगी। परीक्षा के लिए केंद्र उन्हीं शहरों में बनाया जाएगा जहां पर ऑनलाइन परीक्षा की सुविधा होगी। तमाम अभ्यर्थियों को उनके प्रेस पत्र से परीक्षा केंद्र की जानकारी प्राप्त हो जाएगी। परीक्षा केंद्र जिला मुख्यालयों में ही बनाया जाएगा। परीक्षा 150 अंकों की होगी। सभी वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे। और क्या है, नवीं दसवीं में आवेदन ज़्यादा हुआ है इस बार, ठीक। एस टी ई टी के लिए सबसे ज़्यादा आवेदन नवीं दसवीं के लिए आया है। लगभग दो लाख से ज़्यादा आवेदन नवीं और दसवीं यानी पेपर एक के लिए आया है। परीक्षा केंद्र पर परीक्षा शुरू होने के एक घंटा पहले तक ही अंतिम प्रेस मिलेगा। हर केंद्र पर सीसीटीवी और वीडियोग्राफी की व्यवस्था की गई है। एक विषय का चयन करें, इसके विषय में बता भी चुके हैं, फिर से देख लेते हैं। पेपर एक विशेष विद्यालय अध्यापक में शामिल होने वाले अभ्यर्थी सामान्य विषय समूह के लिए किसी एक विषय का चयन करें। इसमें हिंदी है, उर्दू है, बांग्ला, मैथिली, संस्कृत, अरबी, फारसी, भोजपुरी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, शारीरिक शिक्षा, संगीत, ललित कला और नृत्य विषय हो सकता है। इसमें इन सभी विषयों में से किसी एक विषय का चयन किया जाएगा। जिन अभ्यर्थियों ने यह नहीं किया है उन्हें उनतीस से इकतीस तक के सुधार का मौका दिया जा रहा है। तो चलिए विद्यार्थियों, ये तो कुछ इन्फॉर्मेशन रही जो हमने आपको एस टी ई टी के विषय में दी। चैनल पर जुड़े रहिए हमारे साथ और अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए स्टूडेंट्स वीडियो को। एस टी ई टी के हमको क्लासेस भी देंगे आपको, ठीक। बने रहिए हमारे चैनल।